नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel InfoACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप देखेंगे कि इनवेल्प के ऊपर आप एड्रेस किस प्रकार से लिखें। इससे पिछली वीडियो में हमने बताया था कि इकतालीस F A D field ammunition depot Leh के द्वारा चार सौ अट्ठावन वैकेंसीज़ के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और इन सभी पदों के लिए आपने offline application proforma भरकर ही आपने Registered डाक या Speed Post के माध्यम से भेजना था और उस अपने offline application परफॉर्मे को लिफाफे में डालकर आपने लिफाफे के ऊपर application के जो लिफाफा है, जिस लिफाफे में आप अपना offline application परफॉर्मा डालेंगे, उस लिफाफे के ऊपर आपने एड्रेस किस प्रकार से लिखना है ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो। तो आज की वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें। चलिए आगे देखते हैं कि लिफाफे के ऊपर आप एड्रेस किस प्रकार से लिखेंगे। आपकी वीडियो स्क्रीन पर एक लिफाफे की शेप में एक बॉक्स बना है और आप इसे लिफाफा मानकर चलें। रेड अक्षरों में लिखा है सबसे पहली लाइन में Registered post, Speed Post, Ordinary post, यानी आप Speed Post, Registered post या साधारण डाक के द्वारा ही आप इसे भेज सकते हैं। और उसके बाद सबसे पहली लाइन में आप लिखें application for the post of tradesman, JOA, LDC, Fireman, material assistant. आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं और जिस पोस्ट के लिए आप application परफॉर्मा इस लिफाफे में डाल रहे हैं, केवल आप application for the post of के बाद वही आप पोस्ट का नाम लिखें जिस पोस्ट के लिए आप offline application पर, परफॉर्मा भर रहे हैं और भेज रहे हैं। उसके बाद आप नीचे लाइन में लिखेंगे कैटेगरी। कैटेगरी के आगे मैंने लिखा है U R, O B C, S C, S T. आप जिस भी श्रेणी के अगेंस्ट आप अप्लाई कर रहे हैं या जो आपकी श्रेणी है उस कैटेगरी का ऊपर या तो आप टिक कर दें या केवल वही आप लिखें। कैटेगरी के बाद केवल अपनी ही कैटेगरी को आप मेंशन करें। उसके बाद किस एड्रेस पर आपने भेजना है, टू द Commandant. Commandant की स्पेलिंग आप ठीक से लिख लें, एक बार यहाँ से भी नोट कर सकते हैं। उसके बाद आप लिखेंगे इकतालीस Field Ammunition Depot, pin code है 909741, केयर ऑफ 56 APO। इस एड्रेस पर भेजने से ही आपका Registered डाक या Speed Post के माध्यम से आपका इनवेल्प है जो application परफॉर्मा डालने के बाद पहुंच जाएगा। और फ्रॉम का एड्रेस ज़रूर लिखें, क्योंकि जब आप रजिस्ट्री करवाएंगे अपनी application की या Speed Post कराएंगे तो आपका फ्रॉम का एड्रेस बहुत अनिवार्य है, उसके बिना आपका, अ, Registered डाक के द्वारा नहीं भेजा जाएगा, डाकखाने के द्वारा, पोस्ट ऑफिस के द्वारा। तो फ्रॉम में आप अपना एड्रेस इस प्रकार से लिखें, अपना नाम लिखें। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर यहाँ रामलाल लिखा है, सन ऑफ श्यामलाल लिखा है, तो आप यहाँ अपना नाम और अपने पिताजी का नाम लिखें। और उसके बाद village and post office, district, स्टेट, पिन कोड इत्यादि आप अपना एड्रेस यहाँ पूरा लिख दें। और साइड में एक बॉक्स बना जिसके अंदर लिखा है पोस्टेज स्टैंप। यहाँ पोस्टेज स्टैंप आपने पेस्ट करनी है। कितने रुपए की पोस्टेज स्टैंप पेस्ट करनी है ये आप डाकखाने में जाएं, पोस्ट ऑफिस में जाएं, वहाँ आपने इस लिफाफे का वेट के अनुसार यदि आप साधारण डाक से भेजना चाहते हैं तो पंद्रह रुपये की टिकट आप इसके ऊपर लगा दें तो आपका लिफाफा आसानी से पहुंच जाएगा। यदि आप रजिस्टर्ड या Speed पोस्ट के माध्यम से भेजना चाहते हैं तो कम से कम रजिस्ट्री के ऊपर कम से कम बाईस रुपये और उसके अतिरिक्त भी चार्ज लगते हैं, क्योंकि आपका जो application का वेट होगा उस वेट के अनुसार आपके पोस्ट ऑफिस के द्वारा रजिस्ट्री का या Speed पोस्ट का चार्ज किया जाता है। तो यहाँ आपने पोस्टेज स्टैम्प पेस्ट कर देनी है जहाँ पोस्टेज स्टैम्प लिखा है और ये कॉलम बना है। इस प्रकार से ही आप अपना एड्रेस भेजते हुए इस प्रकार से लिफाफे के ऊपर आप लिखें तो आपका जो application है वो किसी प्रकार से रिजेक्ट नहीं हो सकती। और इसके बाद एक अंदर आपने लिफाफा लगाना होता है सेल्फ सेल्फ एड्रेस का। स्वयं कैंडिडेट ने अपना पता लिखकर एक लिफाफा लगाना होता है, वो किस प्रकार से लगाएंगे आगे वीडियो में आप वो देखेंगे। ये सेल्फ एड्रेस इन्वेल्प इसे मान लें, इस कॉलम को एक लिफाफे की शेप में आपको एक बॉक्स दिखाई पड़ रहा है, इसको आप एक लिफाफा मान लें और इसके ऊपर आप अपना सेल्फ एड्रेस लिखते हुए, क्योंकि आपने सभी ने रजिस्टर्ड पोस्ट का एक लिफाफा भेजना है, इसके ऊपर आप अपना नाम लिखेंगे, फादर नेम लिखेंगे, हाउस नंबर ज़रूर लिखें, विलेज या मोहल्ले का नाम लिखें, पोस्ट ऑफिस का नाम लिखें, आपकी तहसील कौन सी है कैंडिडेट की वो तहसील लिखेगा, और उसका डिस्ट्रिक्ट कौन सा, कैंडिडेट का डिस्ट्रिक्ट कौन सा वो आप अपना डिस्ट्रिक्ट लिखें, पिन कोड ज़रूर लिखें, स्टेट का नाम लिखें और उसके बाद अपना मोबाइल नंबर ज़रूर मेंशन करें। यदि आपका पोस्ट ऑफिस में जब आपका कॉल लेटर आएगा, पोस्ट ऑफिस वाले को यदि आपका एड्रेस नहीं मिल रहा तो वो फ़ोन करके आपसे बात कर सकता है, इसलिए इसके ऊपर आप मोबाइल नंबर भी मेंशन ज़रूर कर दें। और साइड में एक मैंने बॉक्स बना रखा है जिसमें आप मैंने लिखा है postage stamp of twenty five rupees की। आपने इसके ऊपर पच्चीस रुपये की डाक टिकट पेस्ट कर देनी है, क्योंकि ये रजिस्टर्ड इन्वेल्प आपने अपने जो offline application है उसके साथ अंदर लगा के भेजना है। इस प्रकार से आप दोनों इन्वेल्प्स के ऊपर यदि आप अपना एड्रेस लिखेंगे और जो जहां आपने ये इन्वेल्प भेजना है, जैसे मैंने यहाँ इससे पिछली वीडियो में बताया था इकतालीस F A D field ammunition depot की वैकेंसीज है, उसके लिए इस प्रकार से आप एड्रेस लिख सकते हैं और इस तरह से आप अपना सेल्फ एड्रेस लिखकर इन्वेल्प को तैयार कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतनी ही जानकारी, मिलते हैं नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।